मुल्क 75 वी वर्षगांट यानिकी जश्ने यव में आजादी मना रहा है लहाजा इस आजादी के लिए जिन लोगों ने कुर्बानिया दी उन्हें कहीं तो भी नजर अंदास किया जा रहा है इस तरह का इल्जाम भी बारहा लगाया जाता है आज खास महमान आज हमारे साथ इस जशनियों में आजादी के मौके पर खास महमान हमारे साथ मौझूद हैं जो फौज में रहकर उन्होंने खिदमात अंजाम दिये हैं मैं बारी बारी उनके नाम भी पूचूँगा वो नाम भी बताएंगे लिहाजा फिर सवाल करेंगे कि वह इस मुल्क के जो 75 वर्चगांट जो बनाई जा रही है अमृत महत्सव के नाम पर मुल्क की दिशा दशा जिस तरह से 75 साल देखते देखते गुजर गए और आज एक आम इंसान एक गरीब इंसान यहां जिन्दा रहने के लिए कोशिशे कर रहा है जद्दो जहद कर रहा है और फिर धर्म जात पात इसकी वे एक सियासत पूरी लंबी चल रही है यह जो बदलती तस्वीर आपने देखी है आपको कितना दुक लगता है खुशी होती है 75 वी पर सभी का हर दिख स्वागत अब जंदन करता हूं मने तीस साल फावज में नौकरी किया जैसे कि अभी आपसे पूछा गया बताया गया आज के दिन को मनाने के लिए सिर्फ फावज ही नहीं पूरे देश पूरे दुनिया के लोगों ने अपने कुर्बानी दी थी जिसमे नहीं था उस टाइम पर भी उनके बीबी थे बच्चे थे परिवार था आज तो फोज में कुर्बानी देने के बाद सरकार बहुत कुछ देख भाल करती है लेकिन उस टाइम के फोजियों के लिए ऐसा कुछ लिखित में नहीं था लेकिन फिर भी आजात भगत सिंग तात् बॉडरे में ठीक था क्योंकि ना बॉडरे में मुझे पानी की दिक्कत थी ना ही मुझे रोड का दिक्कत था ना ही मुझे कोई अडिमिशन दिक्कत था लेकिन आज MLA MP हम सोते MLA बन गए MP बन गए बहुत बड़े आफिसर बन गए वो हमारी देख भाल करेंगे लेकिन जब उनके पास हम जाते हैं हमें लगता है उनके पास हमें देने लिए कुछ नहीं है हमारे से ही उनको सब कुछ चाहिए एक आम आदमी आज पानी के लिए रोड के हमारा परिवार अपने घर में रहता था हम बार्डरम होते थे हमें सेकूर्टी कोई चिंदा नहीं थी ना ही बच्चों की एजूकेशन कोई दिक्कत थी आज मैं जिसलाके में रह रह रहा हूँ अमान नगर में जब मैं इसको देखता हूँ तो मेरे आखों से आसू आ जात है और लगता है आगे क्या होगा इन्होंने पूचा है कमुनिटी के बारे में धर्म के बारे में मैं एक ही बात बोलूँगा मैं फोजी हूँ मैं किसी धर्म विश्यस को नहीं मानता हूँ मेरा एक ही धर्म है जय हिन जय भारत लेकिन जब मैं देखता हूँ हमारी फोज में जो हम फिल्ड में होते थे एक ही जगे पे दो टेंड लगते थे एक मंधिर होता था एक मजीद होता था और हम प्यार से जिन्सक्राइब करते थे त्युवाइब मनाते थे ते आगे आने समय में सोने, हीरे, जवाराद, सब के चीडिया भारत बन जायेगा और भारत को आगे बढ़ने से को रोग नहीं सकता है अपने जैसा बहुत सारी बाते कही लेकिन ये देखा जा रहा है कि आप फोज के भी अफसर हैं बड़े-बड़े वो अब किसी सियासी पार्टी की हमायती बनकर टीवी चानलों पर आते हुए नजर आता है तो ये एक तब्दिल ये आपको खैसा लगती है नहीं ऐसा नहीं है जो फोजी अफसर सें जबता को वर्दी में Meine किसी सियासत के बारे में बोल नहीं सकता है इतना तजुर्भा है उन्हें नहीं जिन्दगी और मौद को दोनों को साथ साथ देखा हुए है ऐसा बहुत कम लोग होंगे जिन्होंने अपने गोदी में अपने दोस्त का बोड़ी उठाया होगा हमारा लड़ाई लड़ने के लिए जो हम जाते थे हमारा दोस्त थे हमारा भाई हमारा माबाब सब कुछ होता था हम उसका धरम नहीं पूछते थे उसके साथ मर जाते थे और उसको उठागे लाते थे लेकिन जो यह बात आप कह रहे हैं कि सेना के जो आफसर पॉलिटिक्स में है वो सेना छोड़ कर जाने के बाद है तो उसके बारे में मैं आर्गुमेंट नहीं कर सकता हूँ मैं एक बहुत संजीदा सवाल मैं बता रहा हूँ आखरी क्योंकि यह यह लोगों के सामने वजाहत भी जरूरी है कि पिछले जो मालगाओं बंधमाके वगरा हुए तो करनल पुरहित का भी नाम आया तो इसके साथ साथ और भी कहीं करनल और फौजी लोगों के तो क्या कुछ बदल रहा है क्योंकि धर्म, जात, पात, सियासा यह फाउज में तो देखी नहीं जाती फाउज में तो एक ही इंसान यह एक ही धर्मा है वह है भारती है तो यह लेकिन जब बदलती तस्वीर को आप मैसूस कर रहे है या ऐसा एकाद के वाकिया हो सकता है बाकि ऐसा कुछ नहीं है देखे आप जो कह रहे है करनल रेंग एक बहुत ही सम्मानित रेंग है और आज मुझे आप भी कह सकते हैं लेकिन जब तक कुछ चीज साबित नहीं होता है कुछ भी किसी कहने से उसको मानना नहीं चाहिए यह सिर्फ एक प्रवगंडा बेस्टिस फिर प्रवगंडा बन जाता है और उसमें किसी को बनाम करने के साजिस्की जाती है इलक्षनों में भी हमने देखा कि फौज के लोग भाजपा को ओड डालने के लिए कह रहे थे क reals virtual भी वैते सोचल मेडिया इस पर आप कुछ जानते हैं सर कुछ भी किया सब्सकी है इसे कुछ इसे सब्सक्राइब को नौजवान को आपक्ाइब दो मैं पैदा हुआ था तुक भगवान आल्ला कि कुछ नहीं पता था कि मैं कौन से ध्रÁ में मुझे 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 मैं मुझे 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 मैं बनन गया लोग निकर मुझे हिंदु बनाillos तेम और मैं किसी स्यासे से बिलांग नहीं करता हूँ लेकिन मैं मानौता कि दुख को ऐसास करता हूँ क्योंकि में एक सवाल और भी आपके साथ में है कि अगर आप मानते हैं कि हिंदू धरम, या मुस्लिन धरम, या कोई भी धरम तो अगर उसमें ऐसा होता, आप मुझे कह दी, ज मर जाओ मर नहीं सकता क्योंकि सभी कम्यूटिक लोग कोई 60 साल कोई 50 साल कोई 70 साथ और कोई पैदा होते मर जाता है तो हमें कम्यूटी छोड़ करके इंसानियत के मुद्धिया पर काम करना चाहिए असलाम आलेकों पंचात्रों यौमि आजादी कर खुशियों के दौरण में एक चीज बताना चाहता हूं जहां पर भी रहो खुशी रहो और अमन के साथ रहो हमारे साब ने अब बहुत अच्ची चीजे बताई है यौमि आजादी के बारे में और इस देश के बारे में यही बहुत है मेरा नाम रशीद एहमद है और मैं अमनगर में रहता हूँ रैंक नाइक है चांद सब देशाई मैं नए सब्दर आपवा सब हुलिकटी मेरा नाम इमाम मेचन हुलिकटी रैंक नाइक झाल